Stock, Demat Account, Portfolio, Bear Market, Broker, Leverage, Short Selling ये शब्द आपने कभी न कभी किसी न किसी की जुबान पर जरूर सुने होंगे जब भी कोई Investment या Share Market ती बात करता है तो इन शब्दों का इस्तिमाल जरूर करता है Stock Market में अलग-अलग घटनाओं को बताने के लिए इन Share Market ती Vocabulary का इस्तिमाल किया जाता है ये Stock की दुनिया, Market Pattern, निवेश की Strategy, Share Market, Chart, Index, Trading की Strategy आदी में प्रड़क्ट को समझने के साथ साथ Financial दुनिया के लिए बहुत उपयोगी है आईए अब Share Market के विभिन Terms के बारे में बात करते हैं जिन्हें एक नए या फिर किसी भी Share Market के प्रतिभागी को पता होना बहुत जरूरी है Shares सबसे छोटी ही काई होती है जो किसी भी व्यक्ति के किसी कमपनी में हिस्सेदारी को दर्शाता है जिस निवेशक के पास जितने Shares होंगे वो होल्डर उस कमपनी के उतने हिस्से का मालिक होगा Demat Account Demat Account शक्त का उपयोग एक Repository को दर्शाने के लिए किया जाता है जहां किसी भी व्यक्ति की Stock Holding से संबन्दित सभी जानकारियां Digital Roop से रखी जाती है Portfolio एक निवेशक जितना निवेश करता है उन सभी निवेशों को जहां स्टोर करते हैं उससे ही Portfolio कहा जाता है एक Investor के पास Portfolio में केवल एक Share या कई Securities हो सकती है एक Portfolio में Share, Bond, Future, Option आदी जैसे Financial Instrument की विविवित रेंज शामिल हो सकती है Bay Market Bay Market इंडस्टी से संबंधित एक ऐसा हाश शब्ध है जो मार्केट की पूरी स्थिती में गिरावट का संकेत देता है यदि किसी विशे स्टॉक का स्टॉक मूले गिर रहा हो तो उसे बैरिश माना जाता है Bayer Market आम तोर पर इंवेस्टेर के मार्केट के प्रती निराशा, डर और अर्फ विश्था के बारे में नेगेटिव भावनाओं के कारण होता है Bull Market Bull Market वो सिचुएशन है जिसमें Financial Bazaar बढ़ रहा है या फिर निकट भविश्य में ऐसा होने की उम्मीद है Bull वास्तविक दुनिया के Bell से लिया गया है जिसे आम तोर पर उपर की दिशा में हमला करने के लिए जाना जाता है Broker Broker Stock Exchange और उन Investor या Trade के बीच एक मध्यस्त है वह Commission के बदले धन और शेयरों के Transfer की सुवधा देते हैं Broker एक बिचौलिये होते हैं जो खरिददारों और विक्रेताओं के बीच Trade की सुवधा देते हैं Leverage Share Market में Leverage का अर्थ है एक से अधिक शेयरों में निवेश करने के लिए पुझी को उधार लेना इसका एक ही उदेश ये होता है मुनाफे को जादा से जादा बढ़ाना Leverage का अर्थ ये है कि छोटी investment को बड़ी investment में कैसे बदला जाए Short Selling हाल के समय में ये term काफी popular हुआ है Short Selling अटकलों पर आधारित है कि मार्केट में मन्दी है और शेयरों की कीमतों में गिरावट आ जाएगी शेयर की कीमतों में गिरावट से निवेशक का लाब भी नीचे आ जाएगा तो ये थे शेयर मार्केट से जुड़े कुछ ऐसे शब जिनका मतलब जानना किसी भी निवेशक के लिए जरूरी होता है हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और ऐसे ही खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें जनसत्ता के साथ